हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है म्यूचुअल फंड्स एवं अदर फाइनेंशियल सेक्टर्स की बात आपके साथ हिंदी में। कम पैसे से अमीर बनना है, crorepati बनना है तो SIP जल्दी शुरुआत करें। देखिए, हर एक व्यक्ति की इच्छा होती है कि उसके पास ज़्यादा से ज़्यादा पैसा हो, कार्पस क्रिएट हो, जिससे उसके खर्चे आसानी से चल सकें, आर्थिक रूप से वो आत्मनिर्भर हो। ये नहीं कि छोटी-छोटी बात के लिए किसी और से पैसा या किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के पास जा कर के वो पैसा उधार में लेना शुरू कर दे। देखिए, पहले के समय में जो अपने लोग थे, अपने पूर्वज थे, वो लोग कहते थे कि पैसा तो हाथ की मैल है, पैसा हाथ की मैल है। अगर पैसा हाथ की मैल है तो आप जा कर के कहीं से सामान खरीदिए और उसको हथेली रगड़िए, दे दीजिए कि ये ले लो, पैसा क्या यही तो है। लेकिन ऐसा कोई नहीं करेगा, वो शायद आपको भगा भी देगा, बेइज्जत बेइज्जती भी होगी। अगर पैसा आपके पास है तो सभी लोग आपकी रेस्पेक्ट करेंगे। वर्तमान समय में वो उस समय की बात थी जबकि पैसे का इतना ज़्यादा महत्व नहीं था, प्रचलन नहीं था, सामान लेने देने का प्रचलन ज़्यादा होता था। तो हमारा उद्देश्य यह है कि कम पैसे में अगर crorepati बनना है तो कैसे बने। हम अपने वीडियो पे जो है लास्ट में प्रश्नों, एक प्रश्न का उत्तर भी देंगे। कई लोग प्रश्न पूछते हैं जिससे शंकाओं का समाधान भी होता रहे। मिस्टर ए हैं, इनको कम पैसे में निवेश करना। देखिए, वर्तमान समय में, आज के समय में अगर एक मजदूर भी है तो वो भी 500-600 रुपये पर, पर डे अपनी मजदूरी लेता है, या रिक्शा चलाने वाला भी जो है 500-600 हज़ार रुपये पर डे पैदा कर लेता है, कमाई कर लेता है। तो महीने में 2000 रुपये की आसानी से, बड़ी आसानी से अपनी एक SIP शुरू कर सकता है। 2000 रुपये महीने की जो है, अगर 500 रुपये के हिसाब से भी उसकी कमाई होती पर डे, तो साल में महीने में 15,000 रुपये उसके पास आएंगे। और 2000 रुपये की एक साथ में ना करके उसको पाँच पाँच सौ रुपये की चार SIP कर ले। किसी अच्छे वित्तीय सलाहकार के पास चला जाए, जो बैंक इसके लिए ऑथराइज हैं उनके पास भी जा सकते हैं। हो सकता बैंक आपका ना करें, क्योंकि उनके सामने क्राइटेरिया होगा कि इतने अमाउंट से कम ना करें। समस्याएं आ सकती हैं। अगर आपके सामने समस्याएं आ रही तो मेरे ऑफिस में संपर्क करिए, तो भी आपकी हेल्प की जाएगी, आपका निवेश करा दिया जाएगा। लेकिन ये मत पूछिए कि मैं इस ऐप के द्वारा कर रहा हूँ, मुझे ये दिक्कत आ रही, इसकी आपको किसी भी तरह की कोई हेल्प हमारे यहाँ से नहीं मिलने वाली है, क्योंकि मेरी टीम इनके विषय में कोई भी स्टडी नहीं करती है। हम लोग सिर्फ अपने यहाँ जो इंटरफेस या इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करते हैं उसके विषय में जानकारी होती है। तो पहली चीज़ ये होगी। अब दूसरा प्रश्न ये है कि हम सा <clears throat> पंद्रह साल बीस साल तो पैसा दे सकते हैं। कोई व्यक्ति अगर मान लीजिए सड़क के किनारे अपना दुकान लगा रखा है, किसी भी तरह से वो पाँच सौ छः सौ रुपये पर डे कमा रहा है, आगे उसकी इनकम बढ़ती रहेगी। हम यहाँ पे जो इनकम बढ़ रही है उसकी बात ही नहीं कर रहे हैं। आज के समय में ही मान लेते हैं कि पंद्रह बीस हज़ार रुपये उसकी साल के महीने की इनकम है और वो दो हज़ार रुपये महीने की SIP बड़ी आसानी से शुरू कर देगा। अगर एक साथ करने में दिक्कत आ रही तो उसको चार पार्ट में ब्रेक कर लीजिए, पाँच पाँच सौ रुपये की चार कर दीजिए या एक एक हज़ार रुपये की दो कर दीजिए। इससे आपके सामने कभी बहुत ज़्यादा बर्डन नहीं लगेगा। और आप सिर्फ पंद्रह साल अपनी SIP चलाइए। पंद्रह साल SIP चलाने के बाद जो है बंद कर दीजिए, लेकिन पैसे को मत निकालिए। पैसा निकालेंगे तो यहीं पे आपका सबसे ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। अपने पैसे को अगले पंद्रह साल फिर पड़ा रहने दीजिए, उसी फंड में निवेश रहने दीजिए, उसकी तरफ देखना भूल जाइए। क्योंकि mutual fund में अगर आपका पैसा लगा हुआ है तो आपका पैसा कभी भी डूबने वाला नहीं है। mutual fund कभी भागेगी नहीं। अगर वो एक कोई mutual fund कंपनी बंद हो रही है तो दूसरी mutual fund कंपनी उसको टेक ओवर कर लेगी। तो एक देखिएगा आपके समक्ष ऐसा चार्ट भी आ रहा है, उसको थोड़ा जो है रोक करके देखिए, इसमें कैलकुलेशन भी हमने बताएं। दो हज़ार रुपये की SIP है, पंद्रह साल तक चलेगी, उसके पंद्रह अगले पंद्रह साल तक आपको वेट करना है। और अगर पंद्रह परसेंट भी रिटर्न एवरेज रिटर्न मान लिया जाए तो आपको जो है एक करोड़ तीस लाख आठ सौ दस रुपये मिल जाएंगे। यानी कि आप जो है लमसम फिगर एक करोड़ रुपए आपको तीस साल बाद आपके पास आ जाएंगे। अब कोई ये कहेगा कि हम उस समय एक करोड़ रुपए की क्या वैल्यू होगी, जिसकी अगर पंद्रह हज़ार रुपये बीस हज़ार रुपये आज के समय में इनकम है, उसके पास तीस साल बाद भी एक करोड़ रुपए की वैल्यू जो है लाखों में होगी। लाखों में तब भी होगी, ऐसा नहीं कि वो हज़ारों में आ जाए। तो इस अगर मान लीजिए किसी की ज़्यादा इनकम है एक लाख दो लाख रुपए मंथली, तो उसी इसी रेशियो में वो बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह से कम पैसे में आप जो है आसानी से अपने पास अच्छा पैसा बना सकते हैं, crorepati बन जाएंगे। अब एक प्रश्न पूछा गया अपने, इन्होंने प्रश्न पूछा है रत्नाकर जी ने कि SIP और mutual fund से मैच्योरिटी के बाद जो पैसा खाते में आता है उसमें कितने परसेंट का Tax कटता है, कितना Tax कटने के बाद पैसा खाते में आता है। देखिए रत्नाकर जी, यहाँ पे दो चीज़ें हैं कि आपने किस कैटेगरी के फंड्स में लगाया। हम ये मान के चल रहे हैं कि आपने इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम में पैसा लगाया होगा, तो इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम में पहली चीज़ तो mutual fund कंपनी कोई भी Tax नहीं काटेगी।
आपकी जो फंड वैल्यू है वो फंड वैल्यू आपके अकाउंट में सीधा सीधा ट्रांसफ़र कर देंगे। जब आप अपना रिडेम्पशंस लगाएंगे तब करेंगे। अगर रिडेम्पशंस नहीं लगा रहे हैं तो mutual fund कंपनी आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र नहीं करेंगे, वो उन्हीं के पास रहेगा और आपके पैसे में ग्रोथ होती रहेगी। जब आप रिडेम्पशंस लगाएंगे पैसा आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। हाँ, जितने अमाउंट का एक साल नहीं पूरा हुआ होगा, अगर उसमें एग्जिट लोड है तो कंपनी एग्जिट लोड भी कट ले काट लेगी। और उसके बाद लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है जितना, उस पर आपका एक लाख रुपए तक टैक्स कोई नहीं देना होगा। अगर एक लाख रुपए हो रहा है, एक लाख के ऊपर जितना भी कैपिटल गेन हो रहा है उस पर आपको दस परसेंट का टैक्स देना होगा। आप इसको इस तरह से समझ लीजिए, मान लीजिए आपने तीस एक फरवरी दो हज़ार अट्ठारह को एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किए थे और अप्रैल चौबीस में उस पैसे को निकाला, आपके एक लाख रुपए की वैल्यू, दो यहाँ पे दो सिनेरियो लेते हैं, एक लाख रुपए की वैल्यू आपकी जो है ढाई लाख रुपए हो गई। यहाँ कैपिटल गेन आपका हुआ डेढ़ लाख रुपए, एक लाख रुपए आपका प्रिंसिपल है उसमें माइनस कर दीजिए, डेढ़ लाख रुपए आपका कैपिटल गेन हुआ। डेढ़ लाख में एक लाख रुपए पर आपको कोई भी टैक्स नहीं देना है, बचेगा पचास हज़ार रुपये। पचास हज़ार रुपये दस परसेंट के हिसाब से पाँच हज़ार रुपये प्लस उस पर जो है चार परसेंट सेस एजुकेशन सेस, यानी कि पाँच हज़ार दो सौ रुपये का टैक्स अपने पास से जमा करना होगा। mutual fund कंपनी नहीं काटेगी। और इसका दूसरा केस लीजिए कि आपके एक लाख रुपए की वैल्यू एक लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये थी, यहाँ कैपिटल गेन आपका एक लाख रुपए से कम है, इसलिए आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। लेकिन अपनी आयकर विवरणी यानी इनकम टैक्स रिटर्न पे ये दिखाना जरूरी है। ये नहीं कि वहाँ पे भी आप ना दिखाएं कि हमारा जो है टैक्स नहीं कटा या हम टैक्स दायरे में नहीं आते हैं तो आप ना दिखाएं, लेकिन आपको दिखाना ज़रूरी है। अगर नहीं दिखाएंगे तो आपके पास इनकम टैक्स विभाग से नोटिस भी आ सकता है। उससे बचने के लिए आपकी कोई भी इनकम होती इनकम टैक्स में अवश्य अपनी रिटर्न फाइल करते समय दिखाइएगा। हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।